हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, मैं हूं एमजे। जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये है हमारा madhumalti का पौधा जो ड्वार्फ वैरायटी का है। ये जो प्लांट है, ये प्लांट को मैं आ, कटिंग प्रूनिंग करने वाला हूं और इसको Dormancy से बाहर लाने का प्रोसेस आपके साथ शेयर करने वाला हूं। वैसे तो ये प्लांट उतना ज़्यादा डोरमेंट हुआ नहीं है, लेकिन ये जो वीडियो बन रही है ये स्पेशल रिक्वेस्ट पे बन रही है कि अगर हमारे प्लांट डोरमेंट हो जाते हैं तो बाद में हम अपने प्लांट के ऊपर कैसे काम कर सकते हैं, क्या प्रूनिंग करनी चाहिए, क्या फीडिंग करनी चाहिए, कैसे वाटरिंग करनी चाहिए, कितनी प्रूनिंग करनी चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं ये वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। कब फर्टिलाइज़र देना चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ ये वीडियो में शेयर करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो, और सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा प्रूनिंग से। अब जैसे कि फ्रेंड्स ये प्लांट ज़्यादा डोरमेंट तो हुआ नहीं है, लेकिन फिर भी फ्रेंड्स मैं आपको प्रूनिंग का एक सही तरीका इसका बता देता हूँ कि किस हिसाब से इसकी प्रूनिंग करनी है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमें प्लांट के नीचे के एरिया को हमें देखना होगा, नीचे की ब्रांचेस को देखना होगा। ये है उसकी मदर स्टेम। मदर स्टेम के ऊपर से बहुत सारी दूसरी छोटी छोटी ब्रांचेस निकल रही है। जब भी आप प्रूनिंग करते हो तो कभी भी मदर स्टेम की प्रूनिंग मत करिए। अगर आपने यहाँ से प्रूनिंग की तो बाद में आपका प्लांट बहुत ज़्यादा टाइम ले लेगा नई ब्रांचेस निकालने में, और पॉसिबिलिटी ये भी है कि आपका प्लांट मर भी सकता है। तो इसीलिए जो मदर स्टेम है उसको बिल्कुल भी डैमेज नहीं करना है। तो कटिंग क्या करनी है, कटिंग हमें सिर्फ ये जो ब्रांचेस निकल रही है वो ब्रांचेस की कटिंग करनी है। अब ये जो ब्रांचेस आप देख रहे हो उसकी 50% जितनी हमें ब्रांचेस कट कर देनी है। अब जैसे कि देख रहे हो 50% जितनी ब्रांचेस मैं कट कर दे रहा हूँ। 50% ब्रांचेस कट करने से ये होगा कि जो भी ब्रांचेस इसकी नई निकलेगी वो हेल्दी निकलेगी और मोटी निकलेगी। अगर आपने बहुत ऊपर से इसकी प्रूनिंग की तो बाद में पतली पतली ब्रांचेस निकलेगी, तो ये भी ध्यान रखिए। दूसरी चीज़ जो अनवांटेड, जो पतली, बहुत पतली, जैसे कि देख रहे हो ऐसी ब्रांचेस और ड्राई ब्रांचेस को हमें कट कर देना है। ये तो आपको पता ही होगा अगर आप रेगुलर मेरी वीडियोस देख रहे हो तो। तो जैसे कि ये सारी ब्रांचेस मैंने हटा दी। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं फ्रेंड्स कि कभी भी ब्रांचेस को पुल मत करिए, जैसे कि हम खींचते हैं ऐसा मत करिए, हमेशा एक सीजर के साथ कट कीजिए। उसका रीज़न ये है कि अगर आप पुल करोगे, ये जो नोड एरियाज़ है ये नोड एरियाज़ डैमेज हो जाते हैं, तो प्लांट सबसे पहले वो डैमेज नोड एरियाज़ को ठीक करेगा, उसके बाद ब्रांचेस को निकालेगा, तो उसमें वक्त लग जाएगा। तो इसीलिए हमें ऐसा टाइम वेस्ट नहीं करना है, प्लांट को बहुत जल्दी दूसरी स्टेम पे लेके आ जाना है। तो इसलिए हमें कोई भी खींचातानी नहीं करनी है। जो ब्रांच अपने आप ही टूट जाती है उसको ऐसे ही तोड़ सकते हो, लेकिन खींचना बिल्कुल भी नहीं है। अब जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स, ये प्लांट को हमने अच्छी तरह प्रून कर लिया है। 50-50% जितनी ब्रांचेस हमने कम कर दी है इसकी। अब जो भी ब्रांचेस निकलेगी इसकी, मोटी ब्रांचेस निकलेगी, हेल्दी ब्रांचेस निकलेगी।
अब हम नीचे जाएंगे। जैसे कि मीडिया देख रहे हो फ्रेंड्स, जब भी आप प्रूनिंग वगैरह करते हो या तो कोई भी ऐसा ट्रीटमेंट करते हो तब आपका जो मीडिया रहता है वो मीडिया ड्राई रहना चाहिए, मॉइस्ट मीडिया नहीं रहना चाहिए। इससे आपको काम करने में बहुत आसानी होगी, आप इजीली अपने प्लांट के अंदर काम कर सकोगे। तो सबसे पहले मैं साइड वाली ये जो मिट्टी है वो साइड वाली मिट्टी निकाल दूंगा। अब यहाँ पे एक दूसरा पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अगर मैंने यहाँ पे प्रूनिंग की है तब मैं नीचे Root pruning नहीं करूँगा। अगर आपको लगता है कि आपके प्लांट को Root pruning की ज़रूरत है, आपको Root pruning करनी है, तो बाद में सबसे पहले Root pruning करिए और 10 से 15 दिन के बाद, एग्जैक्टली 10 टू 15 डेज़ के बाद ही आप अपने प्लांट के ऊपर प्रूनिंग कीजिए। देखिए, बहुत सारे लोग कर लेते हैं एक ही टाइम पे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स कि अगर आप अपने प्लांट को एक ही दिन में ऊपर और नीचे दोनों साइड प्रूनिंग कर देते हैं तो बाद में प्लांट की एनर्जी दोनों साइड डिवाइड हो जाएगी, आपको रिजल्ट उतना अच्छा नहीं मिलेगा। जहाँ पे जो प्लांट मोटी ब्रांचेस निकालने वाला होता है वहाँ पे वो थोड़ी सी पतली ब्रांचेस निकालेगा। तो अगर आप चाहते हो कि हेल्दी शूट्स निकले तो बाद में आप सबसे पहले प्रूनिंग कीजिए, जो Root pruning है वो कीजिए, उसके 10 से 12 दिन बाद आप ऊपर की Branch pruning कीजिए। एक बार रूट्स नीचे डेवलप हो जाएंगे तो बाद में जैसे ही आप प्रूनिंग करोगे तो प्लांट के ऊपर बहुत जल्दी नई और हेल्दी शूट्स भी निकलना शुरू हो जाएगी। मैं अपने प्लांट के अंदर Root pruning नहीं करने वाला है क्योंकि मुझे नहीं लग रहा कि मेरे प्लांट के रूट्स इतने ज़्यादा बाउंड हो चुके हैं। और एक चीज़ याद रखिए कि Root pruning बार बार नहीं करनी है। जितने ज़्यादा आपके प्लांट के रूट्स होंगे उतनी ही आपके प्लांट के ऊपर ग्रोथ होगी। अगर आपको लगता है कि प्लांट के रूट्स ऊपर तक आ चुके हैं और जो गमले के बाहर निकल रहे हैं तो ऐसी कंडीशन में ही आप Root pruning करिए। अदरवाइज़ कुछ ऐसी कंडीशन हो जैसे कि आपको ऊपर रूट्स नहीं दिख रहे हैं और नीचे से भी रूट्स बाहर नहीं निकले हैं, तो बाद में आप Root pruning करने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले यहाँ से साइड वाली मिट्टी में सारी निकाल दूंगा। तो जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, मैंने साइड वाली सारी मिट्टी निकाल दी है। थोड़े रूट्स हमारे ओपन हो चुके हैं। कुछ रूट्स अगर टूट जाते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फिर से नए रूट्स इसके बहुत जल्दी आ जाएंगे। अब जैसे कि यहाँ पे दो तरीका आता है, एक तरीका ये है कि रूट्स को ऐसे ओपन रखते हैं पूरा दिन और दूसरे दिन हम इसके अंदर रूट फिलिंग करेंगे। रूट फिलिंग कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। और एक तरीका ऐसा है कि जैसे कि हमने ये आ, साइड वाली मिट्टी निकाली और ऑन the spot अभी हम रूट फिलिंग कर देंगे। तो मैं वही प्रोसेस आपको बताऊंगा कि मैं अभी on the spot root filling कर लूँगा, क्योंकि मेरे पास इतना वक्त होता नहीं है और मैं पूरा दिन प्लांट को ऐसे ओपन रखना नहीं चाहता। लेकिन उसमें प्लांट को नुकसान नहीं होगा। अगर आप ऐसा करना चाहते हो तो ऐसा कर सकते हो, ये आपकी पर्सनल चॉइस होगी कि आप 24 घंटे तक प्लांट को ऐसा ओपन ही रखिए, उसके रूट्स को ओपन रखिए।
ओपन रखने से ये होगा कि जितने भी जो डिजीज़ या फंगस वगैरह मिट्टी के अंदर ये रूट सिस्टम के आसपास लगे होंगे, ये सारे मर जाएंगे। सनलाइट मिलने की वजह से ये मर जाएंगे। इसको हमें शेडी लोकेशन में नहीं रखना है, आप इसको ओपन सनलाइट में रखिए। ओपन सनलाइट की वजह से अंदर के जितने भी जो डिजीज़ वगैरह फंगस वगैरह है वो ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन मैं ऐसा ओपन नहीं रखने वाला। अब मैं इसके अंदर रूट फिलिंग करूंगा। रूट फिलिंग में हम सिंपल कॉम्पोस्ट वगैरह डाल सकते हैं। जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स, मैंने एक मुट्ठी भर के कॉम्पोस्ट लिया है। ये कॉम्पोस्ट मैं साइड में डाल दूंगा। अब मेरे कॉम्पोस्ट के अंदर अगर आप देखोगे तो व्हाइट कलर का कुछ फंगस जैसे आपको दिखता होगा। आ, अगर आप ध्यान से देखोगे, व्हाइट कलर का ये जो देख रहे हैं, ये व्हाइट कलर का फंगस जैसे आपको दिखता होगा। एक्चुअली ये जो फंगस रहता है ये एक बेनिफिशियल फंगस रहता है। ये ऑर्गेनिक चीज़ों के साथ मिक्स किया हुआ मेरा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है। अब सिंपल अगर आप वर्मी कॉम्पोस्ट लोगे तो उसमें ये सब आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन अगर आप ऑर्गेनिक मिक्स तैयार करते हो, ऑर्गेनिक मिक्स की वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो। उसके अंदर मैंने बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स किए हैं, लेकिन मैं जानता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपके यहाँ पॉसिबल नहीं होगी, तो इसीलिए आप काउडंग कॉम्पोस्ट या तो वर्मी कॉम्पोस्ट दोनों में से एक कॉम्पोस्ट ले लीजिए। एक मुट्ठी कॉम्पोस्ट आप साइड में डाल दीजिए और बाद में जो मिट्टी हमने बाहर निकाली थी वो मिट्टी को हम फिर से भर देंगे। दूसरी मिट्टी ऐड करनी हो तो आराम से कर सकते हो। अब जैसे कि मुझे लग रहा है कि दूसरी मिट्टी मुझे ऐड करनी होगी ताकि ये सारे रूट्स अंदर कवर अप हो जाए, रूट्स ओपन नहीं रहने चाहिए। आप दूसरी मिट्टी अगर ऐड करते हो तो उसके अंदर आप सैंड, कॉम्पोस्ट और गार्डन सॉइल ये तीनों तीन को इक्वली मिक्स करके ही आप यूज़ करिए, क्योंकि मेरे पास ये जो कॉम्बिनेशन है ये हमेशा अवेलेबल रहता ही है, सैंड, कॉम्पोस्ट और गार्डन सॉइल। ये मैं हमेशा अपने पास स्टोर करके ही रखता हूँ और यही जो अगर मैं मिट्टी वाला प्लांट लगाता हूँ तो ये कॉम्बिनेशन में ही मैं लगाता हूँ। दूसरी एक चीज़ आपने देखी होगी कि मैंने इसके अंदर किसी भी टाइप का फंगीसाइड नहीं डाला है, सिर्फ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ही डाला है। फंगीसाइड कब से शुरू करूँगा? देखिए, फंगीसाइड मैं अभी इसके अंदर नहीं डालूंगा। जैसे ही मुझे लगता है कि मेरे प्लांट के ऊपर नए ब्रांचेज और नई शूट्स ज़्यादा डेवलप होना शुरू हो चुकी है, उसके बाद मैं एक ही बार इसके अंदर potassium humate plus fungicide apply करूंगा। तो जैसे ही फ्रेंड्स मेरे प्लांट के ऊपर नए शूट्स निकलना शुरू हो जाएंगे, उसके बाद एक ही बार मैं पोटेशियम ह्यूमेट और फंगीसाइड डालूंगा। पोटेशियम ह्यूमेट एक ग्राम लेना है, फंगीसाइड एक ग्राम लेना है, दोनों को एक लीटर पानी में मिक्स करके आप इसकी मिट्टी में अप्लाई कर लीजिए। जब आपके प्लांट के ऊपर नए शूट्स निकलना शुरू हो जाएंगे तब। अभी प्लांट के अंदर कोई भी फंगीसाइड कुछ भी नहीं डालना है, जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है वही काम करेगा। नॉर्मल वाटरिंग करिए, दिन में दो से तीन बार इसके ऊपर शावरिंग करिए पानी का।
और डेली इसके अंदर पानी डालिए, लेकिन मीडियम डालिए, देख के डालिए। जैसे कि आपको लगता है कि मिट्टी अपर से हल्की सी ड्राई हो चुकी है, उसके बाद पानी डालिए, लेकिन मिट्टी अभी भी सौगी है, इसके अंदर अभी भी कीचड़ टाइप मिट्टी है, तो बाद में पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा। तो इतना ही ध्यान देना है। और फर्टिलाइज़र में अभी कोई भी दूसरा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र या तो केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं देना है। जब ये प्लांट के ऊपर नए शूट्स निकलना शुरू हो जाएंगे तब मैं आपके साथ वीडियो शेयर करूंगा कि कौन सा फर्टिलाइज़र ये प्लांट में मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो ये एक सिंपल चीज़ है जो आपको करनी है। जितने भी आपके समर प्लांट्स है जो डोरमेंसी में से अगर आप उसको बाहर लाना चाहते हो तो ये हिसाब से आप उसके ऊपर काम कर सकते हो। तो अगर आप Root pruning की अलग वीडियो देखना चाहते हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करिए, तो मैं कोई भी एक ऐसा प्लांट मैं आपके साथ शेयर करूंगा जिसके अंदर मैं Root pruning करूंगा, उसकी ट्रीटमेंट कैसे करनी है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि कौन सी वीडियो आपको चाहिए। टिल then के लिए thank you friends और हैप्पी गार्डनिंग।